आप एक गाय जितने शांत नहीं हो सकते हैं, चाहिए आप कितनी भी कोशिश कर लें, हाँ? हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते हैं? शायद अगर आप आज उसे परोसा नहीं जा रहा हैं, लेकिन वहाँ रेस्टरॉंट है, धेर सारी पॉंगल खा लीजे, आप शांत हो जाएंगे पता है अदक्षन के लोग इतने शांत क्यों होते हैं? आप बहुत सारी पॉंगल खा लीजे, एकदम शांत, ये असर होता है, तो लोगों ने कोशिश की है, जरूरत से ज्यादा खाना, नशीली चीजें, शाररिक सुखों में ज्यादा डूबना, इन सभी चीजों से लोगों ने अपने अंदर किसी तरह की शांती पैदा करनी की कोशिश की है, आपको लगा कि आप वहाँ पहुँच गए हैं, लेकिन अगले ही पल आप जानते हैं कि आप नहीं पहुँचे, कि यही दुनिया की सबसे बड़ी खोशी है, सब कुछ कितना अच्छा और खोशनुमा है, अगली सुबा देखिए, इसलिए नहीं कि आपके परिवार के साथ कुछ गड़बढ है, बस इतना है कि आप एक सीमिच चीज से एक असीमिच आयाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यह नहीं काम करने वाला, यह कभी काम नहीं करेगा, इसमें कुछ गलत नहीं है, बस यह काम नहीं करता, दुनिया में ऐसी बहुत सी महान चीजें हैं जो काम नहीं करती है, मुझे उनमें कोई दिल्चस्पी नहीं है, बस, आपको महान चीजों में दिल्चस्पी है, क्या आपक काम करती हैं. कई सारी महान चीजें, लोग दावा करते हैं, कि महान चीजें मौजूद हैं, पर वो काम नहीं करती, उन्होंने किसी के लिए काम नहीं किया. वो महान है, क्योंकि किसी नहीं ऐसा कहा है, वो महान चीजें हैं, क्योंकि किसी इंसान को लगता है कि वो बहुत महान है और वो जो भी कहेगा वो महान ही होगा पर वो काम नहीं करती हमें ऐसी चीज़ें चाहिए जो काम करें अगर आप अपने अनुभवों के सिलसिले को सौ प्रतिशत खुद तै कर रहे हैं आप करने लगे हैं इन टांगों में कितना दर्ध हो रहा है पर फिर भी ये काम करने लगा है अगर आप अभी अपने अनुभव की प्रकृती खुद तै कर रहे हैं सौ प्रतिशत मान लीजिए कि ऐसा ही है अगर ऐसा है तो क्या किसी को आपको बताना पड़ेगा कि प्लीज अच्छा अनुभव बनाईए क्या किसी को बताना पड़ेगा नहीं तो कोई आपसे कहे प्यार में रहो आनंद में रहो ये बक्वास है आया ना क्योंकि किसी और को बताने की जरुरत नहीं है कि खुश रहो दिक्कत ये है कि आप अपने अनुभव की प्रकृती तय नहीं कर पा रहे हैं अगर आप अपने अनुभव की प्रकृती तय कर पाते हैं तो किसी को बताना नहीं पड़ता कि आनंद में रहो प्यार में रहो खुश रहो वगरा ये सब जिन्दगी की आधी अधूरी समझ से आ रहा है आपने किसी को लड़ते हुए देखा और कहा प्यार से रहो किसी को दुखी देखा तो कहा खुश रहा करो ये सबसे बड़ा अपमान है जब कोई इंसान बहुत दुखी हो उससे जाकर कहना कि खुश रहा करो अपमान करने जैसा है, है ना? नहीं? पर ये सब ही इस धर्ती की सबसे बड़ी शिक्षाएं है जो सदियों से चलती आ रही है ये सब ही वो महान चीजें हैं जिन्होंने कभी काम नहीं किया तो हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि आपके अनुभव की प्रकृती कैसे तै की जाए आपके अंदर जो चीज अनुभव पैदा करती है अगर उस पर आप काबू कर लें तो मुझे पूरा यकीन है कि आप इसे अपने लिए बहुत खुशनुमा बनाएंगे और मुझे ये भी यकीन है कि अगर आप अपने भीतर बहुत खुशनुमा महसूस कर रहे हैं तो आप अपने याँ पास-पास के लोगों के साथ भी खुशनुमा रहेंगे पर अफसोस लोगों ने ठेका ले रखा है इंसानियत को बुरी तरह उलजा के रखने का उनकी अपनी प्रकृती को लेकर देखे ये बहुत आसान है किसी धर्म गरंथ या गुरू को आपको ये बताने की जरूरत नहीं है ये बहुत आसान है आपका अनुभव चाहे जो भी है वो हो आपके भीतर ही रहा है आपको ये बताने के लिए किसी महान योग या धर्म गरंथ या गुरू या स्वर्ग से गिरे किसी पत्थर की जरुरत नहीं है अगर आपके अनुभव की प्रकृती वो चाहे जो भी हो चाहे वो डर हो, गुसा, प्यार, नफरत, पर्मानंद्य, दुख हो सब कुछ आपके भीतर हो रहा है इंसानों के लिए बहुत स्वाभाविक होगा इस पर गौड करना और ये देखना कि इसे सबसे मधुर अनुभव में कैसे बदला जाए, है न? अगर आपने उनसे ये नहीं कहा होता कि भगवान तुमसे प्यार करते हैं वहाँ उपर से अगर आपने प्यार को स्वर्ग एक्सपोर्ट ना किया होता तो काफी सारे इंसान, बहुत प्यार करने वाले इंसान होते हैं लेकिन अभी हमने इसे वहाँ एक्सपोर्ट कर दिया है आपको उसे इंपोर्ट करना होगा इंपोर्ट करने के लिए आपको परमिट चाहिए और यहाँ दलाल मौझूद हैं जो आसानी से पर्मिट नहीं देते वो आ नहीं रहा क्योंकि सारा प्यार स्वर्फ चल गया है अब उसे वापस कैसे लाएं यहां एक पादरी उसका पर्मिट लेकर खड़ा है वो आपको यह नहीं देगा वो आपको यह नहीं देगा चाहे आप खुशी का अनुभव करना चाहें चाहे आप प्यार का अनुभव करना चाहें चाहे आप पर्मानंद का अनुभव करना चाहें चाहे जो भी इनसानों को मधुर्ता की जो भी आवस्थाएं पता हैं वो उनके भीतर से ही पैदा हुई है कैसा है? तो फिर कहीं से कोई पर्मिट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको बस ये खोच के लिए तयार रहना है कि ये क्या है और आप इसे सबसे मधोर अवस्था में ले जा सकते हैं इसलिए नहीं क्योंकि ये कोई खूबी है प्यार कोई खूबी नहीं है आनंद कोई खूबी नहीं है खुशनमा रहना कोई खूबी नहीं है बस आपकी चाहत वैसा होने की है है न? ऐसा नहीं है कि अगर आप प्यार करते हैं तो आप स्वर्ग जाएंगे या आप आनंद में हैं तो आप स्वर्ग जाएंगे बस इतना है कि अगर आप प्यार और आनंद में हैं तो आपको स्वर्ग की जरुरत नहीं है जिन लोगों ने खुद को नरग बना लिया है वो स्वर्ग जाना चाहते हैं जिन लोगों ने खुद को स्वर्ग बना लिया है वो कहां जाना चाहेंगे? वो कहीं भी जाएं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता तो ये बहुत जरूरी है अगर आप पक्का करना चाहते हैं क्या वॉल्यूम ठीक है? अगर आप पक्का करना चाहते हैं कि इससे निकलने वाली आवाज अच्छी है इस उपकरन के बारे में आप जितना ज्यादा जानते हैं आप उतनी बहतर आवाज निकाल सकेंगे है के नहीं? कभी कबार गलती हो सकती है, वो अलग बात है लेकिन आप इसके बारे में जितना ज्यादा जानते हैं उतना बहतर होगा अगर आप एक sound engineer हैं, तो आप अच्छी आवाज निकालेंगे तो अगर आप एक inner engineer हैं, तो आप इसे वैसा बनाएंगे जैसा आप चाहते हैं बस इसी की ज़रूरत है, इसके लिए और कुछ नहीं चाहिए लेकिन चूंकि ये उस दिशा में नहीं है, जहां आप हमेशा अपनी इंद्रियों के माध्यम से देखते हैं इसलिए शायद आपको मदद चाहिए हो, जरूरी नहीं है पर आम तोर पर हाँ, आपको इसके लिए थोड़ी मदद की जरूरत पढ़ती है लेकिन बस इतना ही क्रिपा वही मदद है, जो अंदर जाने के लिए एक अनुकूल वातावरन बना देती है अगर किसी मशीन को ठीक से चलना है, हर किसी को ये बात अच्छे से पता है कि आपको लूब्रिकंट चाहिए, थोड़ी चिकना ही आपके पैस जितनी भी अच्छी कार हो, उसे बिना ओइल के चला कर देखिए दस मिनिट में वो खराब हो जाएगी, है न? लूब्रिकंट ही उस कार को चलाए रखता है ये सारी शांदार मशीने, चिकनाई की उस थोड़ी सी पतली सी परत के बिना, थोड़ी सी देर में खराब हो जाएगी क्रिपा बस वही है उस थोड़े से लूब्रिकंट की तरह, ताकि चीजें आराम से होती रहें आजकल वो इसे लिक्विड इंजिनियरिंग कहते है और कोई ये कर रहा है ये भी ठीक है एक लिक्विड इंजिनियर चाहिए तो इसमें थोड़ी इंजिनियरिंग लगती है क्रिपा सर्फ लूब्रिकंट है ल्यूब्रिकन्ट के बिना अगर आप कुछ करते हैं तो घर्षन पैदा होगा जिन्दगी के इस घर्षन ने कई इनसानों को बरबात कर दिया है है ना? हाँ? उन्होंने कोई बड़ा काम नहीं किया वो बस साधारन काम करते थे वो पैदा हुए जो उनका काम नहीं था यो उन्होंने नहीं किया वो बस हो गया वो बस ठीक से खाना चाहते हैं सोना चाहते हैं अपनी जरूरतें पूरी करना चाहते हैं वो बस इतना ही करना चाहते हैं इस प्रक्रिया में कितने ही इंसान तूट गए कड़वाहाट से भर गए और बरबाद हो गए क्योंकि लूब्रिकंड नहीं था उनमें कोई गड़बड़ी नहीं थी वो अपने इंजन को लूब्रिकंड के बिना चलाने की कोशिश कर रहे थे बस इतनी सी बात है देखिए आपका फोन भी इसलिए काम कर पा रहा है क्योंकि यहां हवा में इसकी तरंगे जा रही है है ना हम इसको डिस्टर्ब कर सकते है आपने विग्यापन देखे होंगे हलो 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 आपने देखे फोन काम करना बंद कर देते हैं क्योंकि थोड़ा disturbance है यही हो रहा है इसके साथ भी आपने जो कुछ भी देखा है उसके तुलना में ये कहीं ज्यादा जटल यंत्र है इसको आपके ध्यान की जरूरत है अगर आप ध्यान देते हैं तो फल जरूर मिलेगा